हेलो, आज हम लोग बात करेंगे कि एक semen analysis रिपोर्ट को हम किस तरह इंटरप्रेट कर सकते हैं या किस तरह एनालाइज कर सकते हैं। हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स ऐसे आते हैं जो पिछले बहुत सालों से semen analysis रिपोर्ट्स करवा चुके हैं, कई बार करवा चुके हैं और रिपोर्ट्स हर बार नॉर्मल आती हैं। लेकिन जब वो पेशेंट्स हमारे पास आते हैं और जब हम लोग मेल पार्टनर का semen analysis करते हैं तो हमें दिखता है कि उसमें कुछ ना कुछ दिक्कत है, या तो काउंट कम है या मोटिलिटी कम है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, इसीलिए कि आप semen analysis जब करवाएं तो एक स्टैंडर्ड लैब से करवाएं जो कि डब्ल्यूएचओ के सारे वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स फॉलो करते हों, उनका प्रिपरेशन का तरीका स्टैंडर्डाइज्ड हो और जो एंड्रोलॉजिस्ट semen analysis रिपोर्ट को प्रोड्यूस करने वाले हैं वो एंड्रोलॉजिस्ट ट्रेंड हो, सर्टिफाइड हो। semen analysis की रिपोर्ट को हम लोग आ, मोटे तौर पे चार अलग अलग फैक्टर्स के रूप में देख सकते हैं। वैसे तो बहुत सारे टेस्ट होते हैं, लेकिन एक ले पर्सन के लिए ये चार टेस्ट देखना इजी होता है, इंटरप्रेट करना इजी होता है। सबसे पहला उसमें जो है वो है वॉल्यूम ऑफ सीमेन, जो कि वॉल्यूम होती है वो डेढ़ एम एल या उससे ज़्यादा होनी चाहिए तो उसे हम लोग नॉर्मल मानते हैं। दूसरा है स्पर्म काउंट। स्पर्म काउंट यदि 15 मिलियन से लेके 120 मिलियन के बीच में है तो उसे नॉर्मल माना जाता है, इसके नीचे हम लोग उसे ओलिगोस्पर्मिया कहते हैं। जो तीसरा फैक्टर है वो है मोटिलिटी या फिर गतिशीलता। ये मोटिलिटी 40% के ऊपर टोटल मोटिलिटी होना चाहिए। अगर 40% के नीचे होता है तो हम लोग उसे एस्थेनोस्पर्मिया बोलते हैं। और लास्ट फैक्टर जो होता है वो होता है मॉर्फोलॉजी, यानी बनावटी रचना जो कैसी है sperm की। अगर 100 में से 4 यानी कि 4% sperm भी अगर नॉर्मल फॉर्म के हैं तो उसे नॉर्मल माना जाता है, और 96% एबनॉर्मल हो तो भी कोई दिक्कत नहीं होती। तो इस तरह से हम एक सीमन रिपोर्ट को एनालाइज कर सकते हैं। Thank you.